और NDA के सयोगी दल RLD के अध्याक्षु जैन चौधरी का कावड़ बार नेम प्लेड के फैसले से खुश नहीं है जैनत ने कहा कि अभी भी समय है फैसला वापस होना चाहिए या फिर इस पर ज्यादा जोर नहीं दिया जाना चाहिए कहां कहां नाम लिखे क्या अब कुर्ते में भी नाम लिखना शुरू कर दे ताकि देख कर हात मिलाना है या गले लगना है ये भी हमें पता चल पाए तो सोचे आपकी NDA के सयोगी दल है RLD और क्या कुछ कहा है जरा सोचे है जो कावड लेके जाते हैं उनकी सेवा है सभी लोग लगते हैं ना तो कावड लेके जाने वाला व्यक्ति कोई पहचान करता है जो सेवादार है उनकी वो एक शिवात की तरह प्राप्त करते हैं ग्रन करते हैं और आगे चलते हैं अपने काम कोई इस हिसाब से जाती या धर सब परतिष्टान अपना नाम लिखें अब एक मालक कोई और हो सकता है ब्रैंड जोच और हो सकता है मिक डॉनल्स क्या लखेगा पुराने ब्रेंड हैं किसी के नाम हो सकते हैं एक मालिक ने कई मालिक हो सकता है मुझे लगता है ज्यादा समझ के फैसला ने लिया फैसला ले लिया तब उस पर टिक रहे हैं मैं देख रहा हूं अब मुझे कहीं ऐसा नहीं लगा कि बहुत कोई जबर्दस्ती पर प्रशासन का कोई दबाव जो चॉइस से लगा रहा है लगा लिए जहां तक वेज और नॉन वेज की बात है उसमें सेंस है अगर कोई वेजिटेरियन है वो उसको यह प्रमाड़ होना चाहिए जो पदार्त उसमें है वो अठ्यूप मुसल्मान वेजटेरियन है और हिंदू नाने वाली है क्या değil आफेकर लगा बिलंग अफ्र लगाना देख एक लकर देंग 6 गले लगाना है तो जैन चौधरी को आप सुन रहे थे अब नेंपलेट विवादर बाबा रामदेव ने भी अपनी बात रखे है रामदेव को नाम बताने से अधिकत नहीं तो पिर रहमान को नाम बताने से अधिकत है अपने नाम पर गौरव सब को होता है रामदेव ने इस बात को कहा साथ तो नाम छिपाने की कोई ज़रूरत नहीं है अपने कारिये को शुद्धता और प्रामानिकता से करने क्या हो शक्ता है यदि हमारे कारिये में शुद्धता और पवित्रता है तो हमारा नाम चाहिए हिंदु है मुसल्मान है हम किसी भी वर्ग से तालूक रखते हैं ब्रामनक्षतिय वैश्य दलित आदिवासिय वनवासिय हम सब भारतवासिय है और सब को अपने भारतिय होने पर अपने हुंदू होने पर अपने मुसल्मान होने पर अपने जयन बोद्दो होने पर अपने दलित होने पर अपने OBC होने पर अपने बामणक शत्यादी होने पर सबको समान रूप से गोरे होने चाहिए इसमें कही तरह है कि जो नेरेटिव घड़े जा रहे हैं उठ लिखने अपने पर सब्सक्राइब जा रहे हैं जो पाल और दूसरी चीज़े बेशते हैं मांग की जा रही है कि दुकानों और ठेला पर मालिक के नाम लिखे जाए जिससे शधालू प्रमित ना हो हाला कि उजयन में इस तरह का आधिक साल पहले भी दिया गया था जिसके बाद कई दुकानों और होटेल के मालिकों ने आधिक का पालन किया काई ने नहीं किया अब प्रिशासनी से सक्ति से लागू करवाने की बात कर रहा है स्रावण मास हमारा पवित्र मास है जिस तरह के से इन मुस्लिम समाज के लिए रमजान जो एक महा के होते हैं वो बड़ पवित्र होते हैं और उनकी पवित्रता के लिए वो सब कुछ करते हैं तो इसे स्रावण मास में भी पवित्रता के लिए संकल्प लेता है और वो संकल पपूरा करता है इसलिए उसका संकल्प कहीं खंडित ना हो इसलिए नाम सभी प्रिश्टायनों पर लिखे जाते हैं तो उसमें कोई अपत्ति कि पूल नहीं होना जाइए लेकिन कुछ जिहादी तत्व के लोग अपने नाम बदल कर भोजना लेव में हिंदू पर तस्वीर देवी देउतां की तस्वीर लगा कर और होटलों में हिंदू को मेंजर बना कर बेठा रखा इन लोगों ने जब उनके साथ चल होता है किसी इस बई के खाते में जाता तर पता जलता है तो आप अपनी इमान-दारी बना कर रखे ना जितने प्रोपारीटर है मालिक है रिस लेकिन अगर होटल संचालक तो फिर भी नहीं मान रहे हैं क्योंकि पूरी बैठक लेकर के हम लोग उनको बता चुके हैं वह काफी समय भी दिया गया है कि वो लोग इस कारवाई को कर लें यदि होटल संचाला को उसके बाद भी नहीं मानते हैं तो निश्य तोर पर हम होटलों को बंद करने की कारवाई करेंगे क्योंकि यह आवश्यक है कि किस वेक्ति का होटल है कहां पर उसे खिस से शिकायत करनी है यह जो है सभी जो भी लोग रुपने के लिए आ रहे हैं उनको मालूं रहे हैं और यूपी के बाद बिहार में भी धार्मिक स्थलो पर दुकानों के आगे आज़ए आब दुकांदार अपने नाम लिक्वा रहे हैं बोदगया में फल का दुकान लगाने वाले दुकानदारों ने अपने दुकानों के आगे नाम लिखवा दिये जारगन के देवगहर में जल चड़ानी के बाद कावडिये बड़ी संक्या में बोदगया मंदिर दर्शन के लिए पहुंचते हैं इसलिए अब उत्तर देश की तर्श पर यहां पर भी थर तेली रेड़ी और खबो वालों ने अपने नाम लिखने शुरू कर दिये हैं परिछान के लिए लगाने के लिए बोले हैं। परिछान के लिए लगाने कि भाई त्सका अधमी को है दोखान। इसका माली कौन है या है वहाव का भेट भाव की बात नहीं है और कावड मार पर धाब दुकान या फिर ठीलो पर माली किया संचालक का नाम लिकुट के आदेश पर सियासिक हमासान तो मचा ही है मामला बदालत तक जा पहुचा है यहाँ पर जमयत उले माई हिंद ने लीगल टीम की बैठक बुलाई और कोट जाने की तैयारी में है वहीं पश्मी उत्तर प्रदेश में कावड यात्रा शुरू हो चुकी है कावड ये दिल्ली दैरादून हैवे से हर्दवार जा रहे है इस मार पर दुकानों उठाबों पर कई जगों पर लोगों के नाम लिक दिये गाए है कई जगों पर नाम बदलने के लिए पैत्रे भी लगा रहे है लोग अपनी दुकान में हिंदू प्रदेश बना रहे हैं और नाम बदल कर हिंदू नाम अपनी दुकान में लगा रहे है वहीं लोग अपनी दुकान चलाने के लिए जुगत भी लगा रहे है कुछ लोगों को लगता है कि मुझा नाम से हिंदू ग्रहा उनके दुकान पर जाने से हिच केंगे लेहाजा एक चाई की दुकान वाले ने अपनी दुकान में हिंदू दोस्त को पार्टनर बना लिया मुझाफर नगर में दिली दैरादू नेशनल हाईवे 58 पर शमीम सेफी नाम के वेक्ते ने डे नाइट कैफे के नाम से चाई की दुकान शुरूगे जिसका नाम अब बदल दिया गया और नाम रखा गया शमीम सेफी टी स्टॉल साथ ही शमीम ने अपने दोस्त को दुकान में पार्टनर बनाया और अपने पार्टनर निखिल का नाम भी बोर्ट पर सहीवगी के तौर पर लिखवा दिया निखिल का कहना है कि शमीम उनके पुराने दोस्त हैं जब ये नाम लिखने का आदेश आया तो उन्होंने मदद मांगी और वो दुकान में शमीम के साथ पार्टनर बन गए और इसके लिए तयार हो गए हलाकि उनका कहना है कि वो अभी पार्टनर बने नहीं है लेकिन बोर्ड पहले ही बन गया है जिस पर उनका नाम लिख दिया गया है के सक्स की कैंटीन थी वो मेरा दोस्त है यह आपका राना चोक के पास ठीक है टी स्टाल है तो वहां पर ठोड़ा कावड़ वो चलाया है मौसम तो उसके रिसाब से उसने भाई ने मेरे से बोला कि भाई इसमें मेरा सहयोगी बन जाए तो दोना भाई कलने अब दो चार दिन में मेरी पैर्टरसिप हो जाएगी और जो बॉर्ड बन वाने के लिए पुलिस परसाजन ने कहा था वो बॉर्ड बन चुके हैं क्योंकि पहले ही बनवा लिए